चुनाओं में बीजेपी प्रत्याशी को मिला सिर्फ एक वोट, घर में ही थे 5-10 सोशल मीडिया पर लोग लेने लगे मजे तमिलनाडू निकाये चुनाओं में भाजपा के टिकट से वार्ड मेंबर का चुनाओ लड़ने वाले उमीदवार को मात्रे एक वोट मिला है हैरान करने वाली बात तो ये है कि भाजपा उमीदवार के अपने ही परिवार में करीब 5-10 है इस एक वोट की वज़ा से भाजपा उमीदवार लोगों की निशाने पर आ गए है सोशल मीडिया यूजर इस मामले को लेकर खूप ट्वीट कर रहे है साथ ही ट्वीटर पर हैश्टेक सिंगल वोट बीज़ेपी भी खूप ट्रेंड कर रहा है मशूर पत्रकार रणवीजे सिंग ने इस मामले पर ट्वीट करते हुए लिखा तमिल नाडू निकाय चुनाओ में बीज़ेपी प्रत्याशी को कुल एक वोट मिले प्रत्याशी के घर में ही पांस अदस्य है इन चार लोगों के दिमाग की जाच होनी चाहिए आखिर प्रोपोगेंडा से कैसे बच गए मशूर पत्रकार पुर्णी प्रसुन बाचपई ने निकाय चुनाओ में भाज़पा प्रत्याशी को मिले एक वोट पर ट्वीट करते हुए लिखा सिर्फ एक वोट खुद का भाजपा नेता को उसके अपने परिवार ने ही वोट नहीं दिया प्रविश कुमार पैरोडी नाम की यूजर ने लिखा गजब बेज़ती है भाई घरवालों ने भी वोट नहीं दिया बागा फैन नाम की यूजर ने मामले पर चुटकी लेते हुए कहा साउत में जुमले नहीं चलते वहाँ पड़े लिखे शिक्षित लोग रहते है अमरदी पवन नाम के यूजर ने भी भाजपा पनिशाना साथते हुए लिखा आज परिवार समझा है कल देश भी समझेगा ऐसे ही अन्नी कई लोग है जो मामले पर भाजपा नेता की चुटकी लेते दिखाई दे रहे है आपकी क्या राय है इस खबर को लेकर हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें बैल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि राजनिती गलियारों से जुड़ी वहर वाइरल खबर आप तक पहुचती रहे